लहसुन और शहद दादी नानी के नुस्खे में लहसुन के बहुत सारे नुस्खे होते हैं आज जाने हम लहसुन और शहद के बारे में इससे पेट, ब्रड़ फ्लेशर, कॉलिस्ट्रोल, हेवी बेट जैसी समस्याओं के लिए लाभप्रद रहता है लहसुन के नुस्खों में जोडों में दर्द, कब्य या गैस के बारे में जानना होगा इनके अलावा एक और नुस्खा अपनाया जा सकता है वो है शहद में डूबा हुआ लहसुन दोनों को एक साथ खाने से ये लाभ होते हैं वजन कम होना, रोग ब्रति रोधक शम्ता बढ़ना, इनके अलावा लहसुन और शहद, पेट, ब्रप्रेशर, कॉलिस्ट्रोल, हेवी बेट जैसी समस्याओं का समाधान होता है लहसुन की कलियों को छील कर काँच के जार में शहद में डुबा कर रखें, प्रति दिन एक कली का सेवन खाली पेट करें प्रातय को लेसुन और शहद के बारे में तो हमने बहुत सुना होगा, अपनाया होगा, दोनों को एक सास लेने से शरीर को अत्यंत लाब मिलता है, इन दोनों का उपयोग सोने पर सोहगे की तरह काम करता है, शहद में अपने अन्टीबायोटिक, अन्टीबैक्टिरियल गुन होते हैं, लैसुन में ऐलिसिन और फाइबर के कारण कही तरह के पोशेक्टत्व मिलते हैं। दोनों को मिलाने से दोनों के फायदे एक साथ मिलते हैं। शहद आर लैसुन सर्गी जुकाम में लावकारी होता है। यह नुजखा गले में खराश और गले की सोजन को कम करता है। अस्थमागे रोग्यों के लिए बहुत लावदायक होता है। ये फंगल इंफेक्शन को दूर करने का काम करते हैं। इम्यून सिस्टम को मजबूती देता है। यह एक परकार से इम्यून सिस्टम रोग प्रतिरोधक शम्ता को मजबूत करता है और बढ़ाता है। यह एक सूपर फूड बन जाता है जो एंटी बायोटिक का काम करता है। और बाडी में डिटॉक्स करके हर तरह के इंफेक्शन को दूर करता है। एक सब्ता मात्र ही इसका सेवन आपको अपना असर का अंदाज़ा दिखा देता है। यह अलजाइमर की बिमारी में भी रक्षा करता है। यह दोनों बजन बढ़ाने से रोगने की अदभुत रामवान दवा है। इसका सुबा खाली पेट सेवन करने से वेट लॉस में लावकारी है। पके लैसों से कच्चा लैसों अधिक गुनकारी होता है। यह फेट को बहत्य तरीके से मॉटिबलाइज कर देता है। यह दोनों कॉलिस्ट्रोल के स्तर को नियंत्रित करने में एहम भूमी का निभाते हैं। इनके सेवन से हरदय रोग में भी रक्षा होती है। तथा कार्डियो वेस्कुलर बिमारियों का खतरा कम हो जाता है। UTI से परिशान महिलाओं के लिए भी लैसुन शहद दवाई की तरह काम करता है। यह खून को गाड़ा होने से रोकता है। और रक्त परवा ब्लड सरकुलेशन को स्मूद रखता है। पेट संबंदी बिमारियों को दूर कर पाचन की गड़बडियों को ठीक करता है। यह संक्रमन इंफेक्शन से जूजने वाले इस मिशरन से लाब पा सकते हैं। शहद में डूबा लैसुन एक राम बन और शदी बन जाता है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन दबाके नोटिफिकेशन पाएं, मेरा मोटिवेशन बढ़ाएं। झाले जाता है।